काजू चोर हम पकड़े गए अरे बेटा हमारे काजू की कतली न बहुत जादा कातिल है अमारे ठीक है हम कहीं पर देखता है सबसे पहले हमारे पेट में जाता ठीक है हाँ स्टार्टिंग में हम काजू कतली इसले खाते थे क्योंकि वह सबसे महंगी होती थी तो ऐसा लगता था पैसा वसुनना है तो काजू कतली खाईए ठीक है लड़ू में क्या रखा लड़ू तो घर भी बन जाएगा ठीक है फिर बाद में जब खाने लगए तो पहले मजबूर से स्टार्ट किये थे पैसा वाला फ्रंट था इस बाद में मजा आने लगा मजा आने के बाद लत लग गया उसके बाद हमें जहां पर भी दिखता है पहले हम खुद खाते हैं ठीक है अरे ठीक है मोटे हो गए तो क्या हो गए है कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर आप मोटे ह हो जाओगे हैं तो मोटे हो जाएंगे तो क्या दिकत है कि भाई काजू कतली का लड्डू बनाके कभी खाए है जो मजा आता है न हाँ ठीक है बाधाम चौर अरे ठीक है भाई खाने का मजा अलग है वर्काउट जब मेरे साथ पता नहीं ऐसा होता है जो नॉर्मली लोग कहते हैं फिटनेस कॉंशेंस फिटनेस कॉंशेंस यह वह फलान डिगाना भाई मैं वैसा नहीं हूं मैं जब जिम कर रहा हो तो तो मैं हुए सब्सक्रां डशेंस क्थी चार नहीं हो लेकिन जैसी मौत कि जिम बंद होता है भाई शाहा यहां तक रोती आ घ्याया तो तो बहाई जब कोई रहे है रोटी उपर तक आ गया है ठीक है हाँ तब ही जाकर रुकते हैं वरना चलता रहता है मामला ठीक है क्योंकि कई बच्चों को शायद ऐसा होता होगा कि उनको लिमिट नहीं पता होती खाने की जैसे बचपन में हम थे ठीक है हम चार भाई बेहन थे पर चारों खानेक्लें बहुत ज्यादा कीन थे और भाई खाने क्ले बैठते हैं वाण रोटी अगर महि बना रही है तो पंढरा पंढरा 20 भीष रोटी खा रहे है दूद पी रहे है तो ढो तीन रिकम चाहरा है और और खाना खाने के बारे हैं ल Catholics और मजा तो हमरे लिमिट का बारे में पता ही नहीं था मम्मी खाना खाओ ऑख हम कहते आपको भी खा जाएंगे जल्दी बनाईए इतना भूक लगा खाना खाने के बाद हम जरूर मीठा जरूर डुढ़ते ते ठीके तो मम्मी कहते ही मीठा तो कुछ भी चीनी देदीजें चीनी को हम घोल के पी जाएंगे लेकिन चाहिए जरूर पाचक शक्ती बढ़ाता है मीटा खाने से तो बहाने थे वह लेकिन मजा जरूर आता था ठीक है तो खाने का लिमिट हमें आज तक कभी पता नहीं आया ठीक है